हाँ तो भैया, उत्तराखंड के सिलक्यारा टनल में पिछले 17 दिनों से फंसे 41 मजदूरों को सफलतापूर्वक रेस्क्यू कर लिया गया है। तो भैया इस खुशी के मौके पे उन लोगों के लिए तालियां तो बनती हैं जिन्होंने ये रेस्क्यू किया है। तो लोग जो हैं वो अलग अलग लोगों को इस रेस्क्यू का श्रेय दे रहे हैं। कुछ लोग उन मजदूरों को दे रहे हैं जिन्होंने उन 41 मजदूरों को निकालने के लिए दिन रात काम किया। कुछ लोग हैं जो राज्य सरकार और अलग अलग अधिकारी और मंत्रियों को इसका श्रेय दे रहे हैं, और कुछ हमारे गोदी गैंग के लोग हैं जो अपने बॉस को इसका श्रेय दे रहे हैं। लेकिन इस श्रेयबाजी और उन मजदूरों के बाहर आ जाने की खुशी के बीच हमें ये नहीं भूल जाना चाहिए कि नवयुगा नाम की जो कंपनी है जो इस टनल को बना रही थी, उसकी जवाबदेही तय होनी चाहिए। ये नहीं कि उस कंपनी को, उस कंपनी के लोगों को किसी पतली गली से निकाल दिया जाए और हम बस ये इधर उधर की चीज़ें देखते ही रह जाएं।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
लेकिन आपको ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखना है और चैनल को सब्सक्राइब उससे पहले कर लेना है।
करो ना भाई, क्यों नहीं कर रहे?
तो दोस्तों, इस रेस्क्यू ऑपरेशन में एक और नाम बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण था, आर्नोल्ड डिक्स का। Arnold Dix international tunnelling expert हैं और इनको ऑस्ट्रेलिया से भारत बुलाया गया।
I think it's like an epic from 3,000 years ago. I have a mountain, and the mountain takes 41 young men who are good men, working men.
Yep.
Okay, they've done nothing wrong.
हमारे गोदी चैनल इनके बारे में ज़्यादा बात नहीं कर रहे हैं, वो अलग अलग नेताओं की, अलग अलग सरकारों की, अलग अलग अधिकारियों की और अपनी खुद की भी वाहवाही कर रहे हैं। लेकिन ऐसे लोगों के बारे में आपको ज़्यादा खबरें गोदी चैनलों पे देखने के लिए नहीं मिलेंगी।
As someone who works underground, I am completely humbled by the universe. Completely humbled. Completely.
Arnold Dix पिछले 15 दिनों से भारत में ही हैं। इन्होंने 24/7 काम किया उन 41 जिंदगियों को बचाने के लिए। मीनवाइल खबरें ये भी आने लगी हैं कि अक्षय कुमार अब इस रेस्क्यू ऑपरेशन पे भी फिल्म बनाएंगे जिसमें वो आर्नोल्ड डिक्स का किरदार अदा करेंगे।
पैसा ही पैसा होगा।
लेकिन अक्षय कुमार तो जो करेंगे वो करेंगे, godi media तो लगातार कर रहा है, जो करना था वो कर भी चुका है। आज तक ने ठानी है एक एक जिंदगी बचानी है, और बाकी रेस्क्यूअर्स जो वहां पर काम कर रहे हैं वो तो टाइम पास कर रहे हैं।
मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं?
बिल्कुल, और वो घड़ी आ गई है, 5 मजदूर निकल गए हैं। मौसमी, देखिए आपके लिए वहां पहुंचना बड़ा शुभ साबित हुआ।
देखिए अंजना, मैं बहुत शुभ साबित हुई हूँ, कोई पनौती नहीं है। और दूसरी बात यह है,
क्या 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 क्या
गई, ये पत्रकार तो गई, इन पे तो अब या तो कांग्रेसी होने का टैग लग जाएगा, या मोदी विरोधी होने का टैग लग जाएगा, या देशद्रोही या राष्ट्रद्रोही होने का टैग लग जाएगा। टैग तो लगेगा ही, क्यों अंजना जी?
मेरी ओर देखें।
हाँ हाँ हाँ।
लेकिन इस रेस्क्यू ऑपरेशन के बीच अपना कर्तव्य बिल्कुल नहीं भूला godi media. आर्नोल्ड डिक्स जैसे लोगों को दिखाएं या ना दिखाएं, उन रेस्क्यूअर्स को दिखाएं या ना दिखाएं जिन्होंने दिन रात काम करके उन 41 मजदूरों को बचाया, लेकिन ये जरूर दिखाएंगे।
ये तस्वीरें दिखाता हूँ किस तरह से यहाँ पर जो है नारेबाजी हो रही है।
मोदी देश की तकदीर है,
बिल्कुल बिल्कुल संजय, तो कुल मिलाकर लोग।
देश की तकदीर
मतलब इनका अलग ही चल रहा है यार, देश में कुछ भी होता रहे अच्छा बुरा, इनका कंटेंट क्रिएशन नहीं रुकना चाहिए। ये आपका टाइम पास मनोरंजन करते ही रहेंगे।
से दिखेगा। हमारे सहयोगी आशुतोष इस वक्त अंदर हैं और क्या क्लॉस्ट्रोफोबिया होगा, कितनी मुश्किलें होंगी, ये सब समझना बहुत जरूरी है और यही वजह है।
कौन है ये लोग, कहां से आते हैं ये?
खैर ठीक है, ये भी होना चाहिए। जब इतना टेंस माहौल चल रहा हो सब जगह तो मनोरंजन भी बीच बीच में ज़रूरी हो जाता है। लेकिन जैसे ही हमारे sushant sinha और गेंडा स्वामी को ये पता चला कि उन रेस्क्यूअर्स में जिन्होंने उन 41 मजदूरों की जान बचाई, उसमें से सबसे वाइटल रोल निभाने वाले वकील खान और मुन्ना कुरैशी हैं, तो बेचारे थोड़े सदमे में आ गए। तो दोस्तों, पिछले दिनों मोदी जी ने फाइटर जेट tejas उड़ाया। नहीं मतलब godi media तो ऐसा ही बता रहा है ना कि मोदी जी ने उड़ाया।
हुआ है, कितना किया है और क्या बचा है।
तो सबसे पहले तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ये बताएं कि आपको इनमें से कौन ज्यादा बेटर लग रहा है। उधर कंगना रनौत जो हैं वो इसलिए सदमे में आ गई हैं कि यही काम मोदी जी ने अगर एक महीने पहले कर लिया होता तो उनकी फिल्म tejas जो 45 करोड़ में बनी वो 6-8 करोड़ से ज्यादा तो कमा लेती। अच्छा, modi ji tejas में उड़े तो एक चीज कांग्रेसियों ने बहुत वायरल करी कि मोदी जी हवा में भी हाथ हिला रहे हैं, किसको हिला रहे हैं? तो उसका जवाब देने कायदे से किसको आना चाहिए, भाजपा के नेता और प्रवक्ताओं को। लेकिन इसका जवाब आखिर दे कौन रहा है?
बगल में दूसरे फाइटर जेट भी उड़ रहे हैं, उनमें से ही वीडियो भी बन रहा है, जिनकी तरफ देखकर पीएम और पायलट दोनों हाथ हिला रहे हैं। साथ में उड़ रहे दूसरे फाइटर जेट के पायलट भी पीएम की तरफ हैंड वेव कर रहे हैं।
अब वैसे ये अनऑफिशियली है तो एक पर्टिकुलर पार्टी के प्रवक्ता ही, तो अपना काम ही कर रहे हैं, तो इसमें बुराई क्या है? तो भैया मोदी जी चाहे फाइटर जेट उड़ाएं या कुछ और उड़ाएं, हम तो बस इतना ही कहेंगे कि जिन लोगों की वजह से उन 41 मजदूरों की जान खतरे में पड़ी, उन लोगों की जवाबदेही तय होनी चाहिए, क्योंकि वो 41 मजदूर जिंदा वापस आ गए हैं, सुरक्षित वापस आ गए हैं। इसकी खुशी में हमें उन लोगों को नहीं भूल जाना चाहिए जिनकी वजह से 17 दिनों तक वो 41 लोग वहां पर फंसे रहे।
तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।
देखिए, एक तो बेसिक ट्रिक है, एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए। पूरा साल मेहनत करता हूं आपके लिए बेटा, ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा।